अगली बड़ी खबर आपको बता दे जहां पवई में आपसी विवाद में दो पक्षों में फाइरिंग हुई गोली लगने से तीन की मौत की खबर है एक घायल बताया जा रहा है घायल को अस्पताल में भरती कराया गया पवई थाने के टप्रियन गाउं की घटना बताई ज रही है परना के पवई में आपसी विवाद में दो पक्षों में फाइरिंग हो गई गोली लगने से तीन की मौत एक घायल बताया जा रहा है घायल को अस्पताल में भरती किया गया है पवई थाने के टप्रियन गाउं की घटना बताई गई जानकारी देंगे देवेंद्र मेरे सेयोगी फोन लाइन पर बने हुए है देवेंद्र यहाँ आपसी विवाद सामने आया है दो पक्षों में फाइरिंग तक की खबर है तीन की मौत हुई है क्या कुछ जानकारी जी मैं आपको बता देवेंद्र सामने आया निकल के आ रहा है जमीनी बिवाद के चलते हैं इतना बड़ा हास्ता हुगा है जो हिंदू मुसलिम पक्ष है उन लोगों के परिवाद 20 लोग जो बेखती थे उनोंने एक वहीं पर ग्राम बास यह ठाकुर साब उनको अंदर कर अगे उनको माट डाला है और जो बेक्ती है एक बेक्ती की गंबी रूप से मौत हो गई है और दो अभी जी पारण जी चलिए शुक्रिया जानकारी के लिए तो एक घायल हुआ है तीन की मौत की खबर है पवई थाने के टप्रियन गाउं की घटना बताई गई दो पक्षो में विवाद फाइरिंग तक हुई तीन लोगों की मौत एक खायल